तो आपको बुलाया है आप सब अमीद करते हैं आप सब बहुत अच्छा है दोस्तों आप लोगों को जान कहरी के लिए बताने इस समय आचुके नवी मिटी छिवरा मुष्ट पर आप देख वा रहे हैं सुवद सुवद Twitch का बंदी के कांपुंति की आग्रा मंणी की और उत्रा खनंड़ की नयों और क्या घ्य घक बात करने इस सहरे के वाइड़े में और किया लाया है यह लिए बात करने वेच्ट केमरे से आप लोगा मैं चलनल पर नहीं तो मैं चलनल को लाइक इन सब्सक्राइब ले और एक भाई को किसको सेर जरू कर दें विए अपनों को आज जनकारी के लिए बता दें आज दिनांग के तीन अफ्राइल है और इसमें भाईया लोग कर भी आज तो कौन साल लाई हो साहते सतानवे क्या रट भी जाया बिचने वाला है क्या है प्रोसेस अच्छा आपको बुलाया है बिच जाएगा शहाज़ा रूम बताया है ना आपको आपको खुला है यह आलू यह ना यह आलू आफ लोग देख लीजिए गा साहते सतानवे अब लूग शेजिए निकले देगर से जाएगा शवाजा जाकी सब्जी मंदी लगती है अच्छा तभी सुबा सब आप लोग चले आए नहीं चेसर में बोला बेखने के लिए चलते हैं देखते हैं कहीं ने कहीं विका होगा आप लोगो भी दिखाएंगे चलिए एक सकते आप लोग इतर रहा होगा अभी सुबेस वह का बक्त है एक दो ट्लानिया उतर खड़ी नजर आ रही है उतर भी खड़ी है चलते हैं वहीं पर देखते हैं क्या रड़ बिचा है आलू यह लो सैंते सत्ता नवे आलू नजर आ रहा होगा आपनों को देख लीजिएगा सब्सक्राइब तो यहां के पड़ता नहीं आ रहा है तो लंसम मंडी के विजिए के खुल लालालू आया है क्या लालू कल विकाता आज नहीं आया वी लालू कल क्या रचा था आज यह सपेद आलू सासर रूपे में बिच गया अभी दूसरी आन पर बोलो का यह चेसर और म अच्छा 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 वो मीडियम बगएरा होगा ना तो आप लोग देख वा रहे हैं एक तो ट्लाजी नहीं आजर आरी विस वे सब्सक्राइब का बक्त है और देख लीजिए गाई यह संते सत्थानवी आलू था अपनों देख लिए सासर रूप हम अध अच्छा अच्छा आप कहां से हो कहां से चेतर में पढ़ता है अलू लायों अच्छा आपके चेतर में कुरावली मंडी पढ़ती है अच्छा अच्छा यह कुसमरा के पास नहें रायर क्या गलबागल से कहीं से ना अच्छा तभी हम कहें को महिन पूरी जिला से अधर इस आगए आपके चेतर में कितना अलू हो आभी अच्छा ना चलिए ठीक है धन्डवाद में और मेरे सामने है प्याज आप लोग देख लीजेगा वड़िया फिरेश प्याज नजरार बहिया यह प्याज क्या राइट है अज प्याज क्या राइट है थोग में थोग में ठीक है रही पाउट है तो आप लोग देख लीजे आए यह प्याज है ना सिक्वाला प्याज है चलिए भूत धन्वाद देख वारें है समय सब्जी मंदी में लोग डाउन की बज़े से इतना इन्हीं अपनों को प्याज का रेट बता दिया है और नीचे आपको किसका रेट और चाहिए अब बात करेंगे हम कानपुर और इलावाद मंडी की और आगरा मंडी की और फरकावाद मंडी की तो आप लोगों को बता दें कि कानपुर मंडी में आज आमदनी तो कुछ हलकी फुलकी हुई है पर आज वहाँ साड़े चार सो रुपए से लेकर साड़े पान सो रुपए जो बढ़िया फिरेश आलू होता साहिते सत्तान में बगएरा प्रति चालिस केजी यानि वहां मन के साथ विस्ता एक मन चालिस केजी का होता है कानपुर में आज विच्छा हुआ है सब चार सो लेकर साड़े पांसो रुपए पिरति मन चालिस केजी का रहे यह आप लोग यह समझे लिजीगा और अगर बात करें हम लोग फरकावाद की तो फरकावाद में तेरा रुपए परबरतन नहीं हो रहा है दो तीन से ब्लाइट वही निजर आ रहे हर जगा की बात की है इलहाबाद मंडी में तेरा सो रुपए सब लेकर चाओदा सो रुपए साड़े चाओदा सो रुपए जट को इंटल तक अलु बिचा है और बात करें इलहाबाद गाउं के छेत्रों हमें आलू कमशे कम भी 20% डंप लोगों अपना अपना डेल लगा के रखा है तो वह आलू बारा सो रुपए से लेकर तेरा सो रुपए को इंटल तक आज बिचा है आज देनांके आपनों को पताई है तीन अप्राइल है और और अगर बात करें हम उत्तरा खंड की तो उत् लगा हुआ है अगर बहूंप बात करें लगा हुआ है तो बहुत बंगल के बंगल में आज आलू शाड़े 600 रुपए से लेकर 680 रुपए तक आज आलू बिचा हुआ है और इस समय लोगों बता रहे है यूपी से आलू जो जा रहा है बहार आलू जो जाता है बनाए्ट बगयरा जहां भी जाता है आज कल पड़ता नहीं आ रहा है बेश्ट बंगाल से जो भी आलू आ रहा है और उसी में जाता फायदा हुड़ी है तो चलिए दोस्तों आगरा की बात कर लेते हैं आगरा में आज आलू 30 praticamente बड़ा है और अब बात करेंगे बिस्तार में उस बात पर से बहुत परिसान हो रहे इक करें चिंतिर के क्या क्या करें वीडियो उसके लिल्यट करें चलिए वीडियो में मिलते हैं वीडियो में फरकावाद कि फरकावाद में आज आलू तेरा सो रुपए से लेकर फंद्रा सो रुपए क्वेंटल तक बिचाए और आमदनी की केर बात करें तो आमदनी तो कम से कम 30-40 मोटकी वहां थी ही थी तो आप लोग चीनतेत नहीं हुएगा जल्दी वीडियो बनाएंगे इस पर कि अलू को लेकर लोक बहुत भिर्मित हो रहा है कि अलू खराब हो जाएगा क्या करना चीए बेजना चाहिए अकूल लिस्टोर में रखना चीए बाते करेंगे कहीं लोगों से और आपको राय जरूर देगे कि क्या करना चीए अलू कर चलिए